Morning with Farah.
Welcome back ATV morning morning with Farah देख रहे हैं आप। और चूँकि आज पूरी दुनिया में Theater का दिन है और ये एक ऐसा कल्चरल प्लेटफॉर्म होता है कि जिसके ऊपर हम इंटरेक्ट करते हैं, बहुत सारे इश्यूज़ हैं हाईलाइट होते हैं, बहुत सारे आर्टिस्ट हमसे इंट्रोड्यूस होते हैं और एक बड़ी माशरे के अंदर जिसे कहते हैं कैथारसिस का एक फील जो है वो सब चल रहा होता है, वेंट्स हो रहे होते हैं। सो, लेकिन आ, आ, हमें अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में कल्चर का वो रिप्रेजेंटेशन नहीं मिलती Theater में, या Theater जो है वो रिप्रेजेंट नहीं कर रहा होता उस तरह से जनरली जो हमारा कल्चर है। हमारे साथ Theater वाला ग्रुप है, हमारे साथ सलमान सनी है और Saeed Anwar है। सो, ये अभी जब हम ये सारी बातचीत कर रहे हैं सईद एंड सलमान, चूँकि आप लोग काफ़ी अरसे से मैंने आपको देखा है मुख्तलिफ़ जगहों पे परफॉर्म करते हुए, मुख्तलिफ़ सरकारी इदारों में परफॉर्म करते हुए, क्या आपको नहीं लगता इतने बड़े बड़े हमारे सेटअप्स हैं तो हमारे यहाँ जितना बड़े इदारे हैं उतने बड़े हमारे Theater क्यों नहीं है, उतने बड़ी हमारी परफॉर्मेंसेज है, उतनी ज़्यादा हमारी एक्टिविटीज़ क्यों नहीं है?
देखिए, बड़ी बात यह है कि गवर्नमेंट इदारों की अगर आप बात करें तो उनसे वो मैडम ने सही बात है, हमें गिला ही रहा है हमेशा।
हम्म
वो काम बहुत करते हैं लेकिन वो अपने लिए करते हैं, हमारे लिए नहीं।
अच्छा।
हाँ जी, उनके काम यही होते हैं कि बिल के पैसे कहाँ से बचा लिए, पेट्रोल कहाँ से बचा लिया, ये काम करते हैं आर्ट का।
हम्म
और आर्ट वो इसलिए नहीं करना चाहते, पाँच बजे के बाद छुट्टी हो जाती है, ठीक है जी, वो पाँच बजे के बाद बैठना ही नहीं चाहते।
हम्म हम्म हम्म
हमारा काम शुरू होता है पाँच बजे के बाद, ठीक है जी। अब उनको, और आप यकीन करें इतनी लड़ाइयाँ हम लड़ चुके हैं इसमें कि
नहीं, आपके कहने का मतलब ये कि जो हमारे बड़े बड़े सरकारी इदारे हैं कल्चर के नाम पे बने हुए, काउंसिल्स ऑफ the art जो हैं, जो पूरे प्रोविंसेस में और पूरे मुल्क में फैली हुई हैं, the national से लेके तो प्रोविंशियल लेवल तक।
जी जी, nothing council of the arts जी जी।
अच्छा, तो इनके जो सारे स्टेज हैं ये सब है, ये इसलिए नहीं एक्टिव होते क्योंकि पाँच बजे के बाद वहाँ कोई बंदा
जी
नहीं, इनकी दो तीन चीज़ें वजह और भी, एक तो ये सनी ने बताई कि वो शाम को काम नहीं करना चाहते, सुबह भी ड्यूटी करें शाम को करें, क्यों करें?
हम्म
अव्वल तो होना ये चाहिए मॉर्निंग वाला स्टाफ अलहदा और शाम वाला अलहदा कर दें अगर उनको ये तकलीफ़ है तो।
हम्म
अदरवाइज़ उन्होंने इतने इतने रेंट रखे हुए हैं, डेढ़ डेढ़ लाख रुपया रेंट रखा हुआ है एक हॉल का, और अगर परफॉर्म करना चाहते हैं जो अपना हमारे पिंडी आर्ट काउंसिल कर लें, वहाँ पर पचास हज़ार रुपया स्क्रिप्ट की स्क्रूटनी है
जनाब जी।
हाँ जी,
और हॉल का किराया बीस हज़ार रुपया पर डे है। वो हम आम आदमी अफोर्ड ही नहीं कर सकता। मुझे किसी ने कहा था कि ये Theater जो गंदा हो गया, ख़राब हो गया, इसे ठीक करने के लिए आप क्या कर सकते हैं? तो मैंने उसे एक मशवरा दिया था, मैंने कहा भाई मुझे एक ऐसा प्रोड्यूसर दे दो जो सात ड्रामों का नुकसान बर्दाश्त कर ले, आठवें ड्रामे से उस ड्रामे के लिए लोग भी तरसेंगे टिकट लेने के लिए भी कि हम इतना मैं इंशाल्लाह हॉल को भर दूंगा।
हम्म हम्म
और जो आर्टिस्ट भी है ना, जो आम ड्रामा कर रहे हैं, गंदा ड्रामा नहीं कहूँगा, वो भी उनकी भी ख्वाहिश होगी हम इस ड्रामे में काम करें।
हम्म
वो सात ड्रामे से लोगों को यकीन दिलाना है कि यहाँ साफ ड्रामा होता है।
बिल्कुल सही। अच्छा, एक तरफ हमने ये भी देखा है कि बहुत सारे ये सिनेमाज जो थे वो भी ख़त्म हुए और वहाँ पे भी इस तरह के मतलब हमने थिएटर्स कह लें और या फिर इस तरह की एक्टिविटीज़ के लिए स्टेज ड्रामाज होते हैं बेसिकली, तो वहाँ पे, लेकिन वहाँ पे बहुत ज़्यादा ये हम देखते हैं कि पूरे पंजाब में तो ख़ास तौर पे इसका बहुत ही ट्रेंड है। तो आप नहीं समझते कि ये सारी जगह तो अवेलेबल हैं, ज़रूरी है कि हम इतने महंगे हॉल्स में इन जगहों पे जाके परफॉर्म करें?
अच्छा, एक मैं पहले जो उनकी गुफ्तगू थी सरकारी इदारों के हवाले से, उसके कंटिन्यूटी में थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ फिर इस तरफ
आदिल, आप भी इसमें साथ साथ पार्टिसिपेट करें, because I am addressing the all of you कि जो जो जिसको लगता है वो प्लीज़।
ठीक, जो सरकारी इदारे हैं उसमें एक और मसला जो मैं देखता हूँ ना कि सरकारी इदारों की अकाउंटेबिलिटी कोई नहीं है। आपने आर्ट के नाम पे एक इदारा बनाया है, उससे हर साल आप बजट देते हैं, फिर आप उससे पूछते हैं कि भाई इस साल में कितने ड्रामे किए आपने।
हम्म हम्म
आपने अरबों रुपए खड़े से खड़ा किया है एक ऑडिटोरियम, ठीक है, एक बिल्कुल स्टेट ऑफ the art किस्म का ऑडिटोरियम है, उसमें अब किसी प्राइवेट सेक्टर में होता तो उसमें साल में तीन सौ पैंसठ दिन ड्रामा होता, सरकारी है उसमें साल में पंद्रह दिन भी नहीं होता, और किसी को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि इतना बड़ा रिसोर्स जो है वो वेस्ट हो रहा है, ठीक है।
हम्म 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 वेस्ट हो रहा है। हम्म
इस तरह के और इदारे, मतलब ये एक एग्जांपल दी है इसको भी, ठीक है।
इसका क्या हल है फिज़ा? इस सोल्यूशन, इस इस सूरत हाल का क्या हल है?
तो स, सरकार को उनकी कोई अकाउंटेबिलिटी भी बनानी चाहिए, भाई इतना बजट मिलेगा अगर इतने ड्रामे, इतने म्यूज़िक के इवेंट्स, ये चीज़ें होंगी तो बजट मिलेगा, वरना किस बात का बजट है,
हम्म
वो आ जाता है, वो वो लिख देते हैं, हो गए ये मैं छब्बीस ड्रामे किए हैं, वो कागज़ों में आ जाता है सब कुछ।
क्यों मिल रहा है?
ऐसा नहीं कि
अच्छा, इसमें ना एक बात मैं अभी रिसेंटली एक फेस्टिवल हुआ तो
हम्म
जी
पंजाब आर्ट्स काउंसिल में, आप यकीन करें कि उसमें जो फर्स्ट सेकंड थर्ड जो ड्रामा आया ना, आप उसके इनाम की जो रकम आप सुन लें तो आप हैरान रह जाएंगे कि जो पहला ड्रामा था उसको पचास हज़ार रुपये मिलना था, ठीक है जी, और उसमें से कट के टैक्स तीस हज़ार रुपये मिलना था उसको।
हम्म हम्म
अब इतनी बड़ी टीम को लेकर, इतने बड़े सेटअप को लेकर आप तीस हजार रुपये में क्या करेंगे?
जी
ये पंजाब गवर्नमेंट ने पिछले दिनों दी और ये हो चुका है,
जी जी जी।
हम्म
ठीक है जी। और दूसरा जो है वो पच्चीस हजार रुपये था और तीसरा पंद्रह हजार।
तो गेट मनी जिससे बाकी सब लोग सरवाइव करते हैं, उस पे, उस मॉडल पे हमारा Theater जो है एक अच्छा प्ले क्यों नहीं आदिल आ सकता कि वो वो भी एंटरटेन करे या वो भी इन्फॉर्म करे लोगों को, इंगेज करे उस लेवल पे जिस लेवल पे बाकी भी तो आखिर सब सेल्फ सफिशेंट है।
जी।
जी।
They are not asking for any money from anyone, वो भी तो गेट मनी और बाकी तमाम चीज़ों से ठीक है वो केटर कर रहे हैं दूसरी ऑडियंस को, लेकिन अगर आपकी एक ऑडियंस मौजूद है तो फिर आप उसको क्यों नहीं केटर कर पा रहे?
एक और यहाँ पे हम ये बात कर सकते हैं कि इंडिया में फॉर एग्जांपल जो डिफरेंट Theater हो रहा है उनके एक्सपेरिमेंट से अगर हम देखें, बादल सरकार वहाँ पे एक बहुत बड़ा नाम है, इरफान हबीब साहब हैं, सफदर हाशमी जो थे, इन लोगों ने Theater को मेरे ख्याल में हमने हॉल के अंदर जो कैद कर दिया है ये भी एक इशू है, जो बाहर मैदानों में लोकल कम्युनिटीज़ के अंदर Theater हो, क्योंकि हर चीज़ जो है वो डायरेक्टेड है टूवर्ड्स प्रॉफिट, जो कि एक ज़रूरी चीज़ है।
हाँ। हम्म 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 जी यस
ज़ाहिर आपने खाना खाना और आपकी ज़रूरियात हैं, लेकिन at the same time for the sake of expression and for the sake of promotion of your art आपको Theater को हॉल्स की कैद से भी आज़ाद करना होगा।
हम्म हम्म ये था हमारा जो रिवायती, जैसे फ़िज़ा कह रही थी, तो मेले और डिफरेंट ऐसी जो हमारी कल्चरल जो तमाम चल रही होती थी उसमें रिलीजियस है या कल्चरल है, उस अकॉर्डिंगली वहाँ पे परफॉर्मेंसेज और ये सब थिएटर्स चल रहे होते थे।
और उसके साथ साथ जी जी
हमारे यहाँ बहुत सारे ऐसे फेमस थिएटर्स थे जो फिर
जी जी
बड़े
वक्त के
बाली जट बाली
बड़े बड़े नाम
साथ ख़त्म हुए।
जट्टी बाली जट्टी Theater आलम
बड़े
जी
लोहार साहब का Theater.
हाँ,
जी जी
हाँ,
जी जी जी
नौटंकी वगैरह कई ऐसे थिएटर्स थे जो चलते थे।
इनका तुफैल न्याज़ी साहब का Theater होता था,
जी
हाँ, हम्म
बड़े बड़े Theater होते थे यहाँ।
जी जी।
हम्म
लेकिन जब फरा हुआ ये है कि जो ना अपना हॉल से जो प्रॉपर हॉल है Theater का, वहाँ से निकल जब ड्रामा सिनेमा में आया ना, जैसे आपने कहा सिनेमा हॉल बन गए, वो अब जब शुरू शुरू में हमारे साथ यह प्रॉब्लम हुआ कि जो सिनेमा की ऑडियंस है ना वो एक डिफरेंट है, वो तो फिल्म दस दफ़ा चल जाती है, ड्रामा हमने एक दफ़ा करना होता है या दो शो मैक्सिमम करने होते हैं।
हम्म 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 हम्म
तो वो हुआ ये कि मैं एक दफ़ा Theater कर रहा था अपने, जब लियाकत हॉल से निकल के नाज सिनेमा पे किया ना, तो वो वहाँ पे जो जब ब्रेक आता है ना तो वहाँ पर वो वो गंडेरियों वाले और बोतलों वाले आ जाते हैं ना, ब्रेक आता है। <laughs> तो मैं वहाँ Theater कर रहा था, तो अभी अपना अब उसे पता ही अब वो जो हॉल में बंदा बोतलें बेचता है उसको पता था यहाँ ब्रेक आना है, तो उसने ना अभी मेरा आखिरी जुमला था बड़ा लाफ्टर वाला, तो मेरा उसके उसको अंदाज़ा हो गया कि इसके बाद लाइट ऑफ होनी है, और मेरे मेरे जुमले गंडेरिया पड़े और दरमियान बोतल वाला और दरमियान में शुरू हो गया। तो वो सिनेमा की ऑडियंस जो है ना, वो Theater हमें बड़े अरसे के बाद उनको आइडिया होगा नहीं यार सिनेमा और ये देखना भी एक डिफरेंट है।
हाँ, वो मुख्तलिफ होती है। और एक और एक और चीज़ होती है ना, अगर आप हॉल में Theater कर रहे हैं तो जैसे आदिल कह रहे हैं Theater तो कहीं भी किया जा सकता है, अगर आप हॉल में कर रहे हैं तो फिर आपको हॉल के बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं।
डिफरेंट। हम्म
um, आपको बैक स्टेज भी चाहिए, आपको एक ऐसा हॉल चाहिए जहाँ पे अगर आपका कोई सेट है तो वो लग सके, आपको हॉल के अकूस्टिक्स चाहिए सबसे बड़ी चीज़, um, क्योंकि हर हॉल के अंदर आपकी आवाज़ उस तरह नहीं पहुँचती और उसूलन जो है Theater के प्ले में माइक नहीं हुआ करता।
हम्म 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 हम्म
um, तो बहुत सारी चीज़ें आपको विजिबिलिटी देखनी पड़ती है, आपको मतलब हर हॉल जो है वो Theater के लिए नहीं बना हुआ होता,
ऐसे ही ऐसे
ठीक, बिल्कुल ऐसे। हम्म
um, तो वो वो एक इशू बन जाता है।
हम्म
अब जहाँ तक ऑडियंसेस का ताल्लुक है, हम क्यों नहीं इस पे पैसे कमा पा रहे हैं? Theater अब इस मुल्क में जो अच्छा Theater है वो एक बहुत ज़्यादा नीश की चीज़ बन गई है कि जी पैसा वाला बंदा जो है वो जाता है, पंद्रह सौ टिकट है तो दो हज़ार टिकट है तो ढाई हज़ार टिकट है।
हम्म
आपका जो आम आदमी है वो वहाँ तक पहुँच नहीं पा रहा क्योंकि टिकट की कॉस्ट, अब टिकट की कॉस्ट इतनी क्यों है?
हम्म
इसलिए कि कहीं ना कहीं से आपने अपना ख़र्चा भी पूरा करना है।
हम्म
I think ज़रूरत इस वक्त ये है कि एक ऐसा Theater हो जो कि सबके लिए एक्सेसिबल हो।
जी।
अब वो किस तरह हो सकता है, ये बाय the way सिर्फ हमारा मसला नहीं है, ये पूरी दुनिया में आजकल डिबेट हो रही है कि जी आपकी जो आम ऑर्डिनरी लोगों की एक पब्लिक है उसके लिए Theater एक्सेसिबल किस तरह बनाया जाए।
हम्म
और ये अमेरिका और इंग्लैंड वगैरह में तो बहुत ज़्यादा आजकल डिबेट चल रही है क्योंकि Theater के टिकट्स की कोई प्राइसेस होती हैं
बिल्कुल ऐसे
हाँ जी,
और उनका ये फिर कहना है कि जी हमारी जो ऑडियंसेस तक हम ये पहुंचाना चाह रहे हैं वो नहीं पहुंच पाते हम तक।
बिल्कुल,
तो ये एक डिबेट है and it's I think something जो discussion हमें
it's going on. Abeer बहुत खामोश बैठी हैं इस सारी गुफ्तगू में।
<laughs>
सो अबीर, now we want कि क्या कि आपको कैसा, कितना नई नस्ल को, नए जो हमारे लोग हैं उनको आना चाहिए Theater की तरफ, कितना रिवॉर्डिंग है ये और कितना फुलफिलिंग है? Because बाकी सब लोग तो कहीं ना कहीं और काम कर रहे हैं और अर्न कर रहे हैं और चलें वो साथ अपना हॉबी के तौर पर अगर इसे लेके चल रहे हैं।
जी।
What about you and what about those people जो कि इसको प्रोफेशनली ज्वाइन करना चाहें, तो क्या आपने एक्सपीरियंस किया अभी तक?
तो जिस तरह सारों ने भी बात की है, बैरियर्स टू एंट्री बहुत ज़्यादा है। जिस तरह Theater इन इटसेल्फ इतना मुश्किल है एट स्टेट लेवल, उस तरह कोई आना चाहे अगर एक्टिंग के उसमें उसमें भी बहुत बैरियर्स टू एंट्री है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पता ही होगा कि like family support obviously, because उसकी जो इमेज बन गई है वो इतना नहीं होता, तो you have to put up a fight for it आपको।
hmm बिल्कुल।
और फिर आप काफ़ी डरे हुए भी होते हो because आपको अंदाज़ा नहीं होता आप जाओगे तो कैसा माहौल होगा और क्या होगा।
हम्म
तो उन चीज़ों के लिए भी ऑब्वियसली जिस तरह स्टेट लेवल पे काम करने की ज़रूरत है, इन स्टीरियोटाइप्स को भी तोड़ने की ज़रूरत है।
एग्जैक्टली। हम्म
um, एक तो ये बात हो गई।
हम्म
um, दूसरा Theater की जो एक्टिंग है, दैट अभी जो मैंने एक्टिंग क्लास लिया है उसमें it teaches you a lot about yourself as well. एक तो आप एक्टिंग जो सीखते हो आप सीखते हो, बट बैकग्राउंड में बहुत सारी चीज़ें हो रही होती हैं। um, कोई भी परफॉर्मेंस करने से पहले बहुत सारी एक्सरसाइजेज हमने सीखी और uh, उन उन एक्सरसाइजेस को करके काफ़ी सारी चीज़ें आप सीखते हो।
हम्म
फॉर एग्जांपल माइंडफुलनेस बहुत ज़रूरी होती है एक्टिंग के लिए, um, क्योंकि अगर आप माइंडफुल नहीं हो तो लाइंस आपकी स्किप हो जाएंगे।
हम्म जी जी जी, आप क्यों मिस करेंगे, आप गलत स्टेप्स, मतलब एक एक चीज़ कैलकुलेटेड मूव्स होती हैं हर चीज़।
बिल्कुल, तो it really helps you become mindful as a person as well outside of acting, मतलब अपनी नॉर्मल ज़िंदगी में।
हाँ, लेकिन how rewarding is this? Why would I do it if I am not getting anything out of it except कि मेरी सेटिस्फेक्शन? वो फिर एक टाइम तक आप सेल्फ जिसे कहना चाहिए अपने एस्पिरेशंस के ऊपर चल सकते हैं, एक टाइम के बाद आपको उसका रिटर्न चाहिए होता है इन टर्म्स ऑफ कैश।
या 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 तो I feel like वो that is why I also work a job other than ये मैंने शौकिया मैं कर रही हूँ।
अच्छा, you also?
But it's not ideal. मतलब ideally somebody who works in theater should be able to pay their way.
हाँ, they definitely should be able to, yes.
मतलब ये कि उसको सपोर्ट करना चाहिए।
या हम्म
अब वो एक स्ट्रगल है।
It's really unfortunate कि ये नहीं हो पाता।
Yeah.
बहुत सारे लोग हैं जो एस्पायर करते हैं कि वो करें और proper like acting, not like just you know being famous as an influencer और on another platform, but just acting for the sake of the enjoyment जो आपको मिलती है उसको करके, and then to be
Yeah.
hmm हम्म
able to make something out of it. तो उसके लिए I feel like अभी बहुत ज़्यादा काम है जो उसके लिए होना पड़ेगा।
और स्पेशली लड़कियों के लिए कितना चैलेंजिंग है ये, क्योंकि
बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग है because as a woman आपकी एक तो सेफ्टी कंसर्न इज़ बहुत ज़्यादा होता है, like you have to constantly be vigilant of the fact कि आप सिक्योर हैं, आप सेफ हैं किसी स्पेस में, कोई भी ऐसी चीज़ you know you can't You can't have your guard down at any moment.
Yes.
तो ये
And for acting you have to let it down, right?
तो ये कितना high alert Yes.
वो तो बिल्कुल से
एग्जैक्टली, तो ये एक बहुत एक बैटल है एक जो आपको करनी पड़ती है और you really have to put up a fight for it कि मैंने करना है करना है in a lot of different areas of your life as well.
एंड तो हम्म हम्म। और ये पता है बहुत क्रेडिट जाता है गर्ल्स लाइक you, इसलिए कि ये जो आपने कहा है ना, ये टैबूज़ एंड सोशली जो हमारे कुछ इश्यूज़ हैं, चैलेंजेस हैं, उनको जिस तरह से एक खातून फेस करती है, specially those who are performing on theatre, and I have always been very, जिसे कहना चाहिए, एडमायरिंग।
Yeah.
मैंने हमेशा बड़ी uh, मतलब भले आपके किसी भी तरह से, जैसे रूबी अनम साहिबा हैं और बहुत सारी ऐसी ख़वातीन हैं कि जो अपेरेंटली बड़ी डोमिनेंट लगती हैं।
हम्म,
आ, हमारी जो सोना चांदी में आती थी
हाँ जी,
जी शीबा,
हमारी जो, हाँ, शीबा जी, तो मेरा उनके साथ एक शो बड़ा पॉपुलर भी हुआ था।
शिबा सर।
I thoroughly enjoyed talking to her, क्योंकि ये बड़ी डोमिनेंट ख़वातीन थी।
हम्म,
ये वो ख़वातीन थी कि जिनको ना मर्दों ने गंदी जुगत से चुप कराने की कोशिश की, ओवर पावरिंग, डोमिनेट करने की कोशिश की, बट इंस्टेड के वो उसको कंप्लाई करती, दे रिस्पॉन्डेड बैक, और वो उसको अब कोई किसी भी तरह से उसको ले, आई टुक इट कि यार अगर आप किसी औरत को समझेंगे कि फुहश बात करके या गंदी बात करके आप निकल जाएंगे कहीं से, तो देन ऐसे बंदे का ट्रीटमेंट ये है कि उसको उतनी ही गंदी बात
Hmm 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 hmm
उतनी ही सही।
अंदाज में जवाब दिया जाए
बिल्कुल
बिल्कुल।
I think इसमें
ताकि उसे पता चले कि नहीं करना।
और गंदी बातें करते करते सारा ड्रामा ही गंदा कर दो।
हाँ जी,
हम्म
नहीं नहीं, हाँ जी, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़।
होता पता है कि नहीं, वही ना, गंदी बातें, वो आपने आपने बात की कि आप
लेकिन मैंने उसको इस तरह से लिया कि I mean आप तो इस तरह से सारी औरतों को निकाल देंगे
नहीं नहीं नहीं, ये नहीं,
नहीं नहीं, आप
बातें कर
ऐसा नहीं,
बात, आपकी बात बिल्कुल
करके।
ऐसा नहीं, ऐसा
हम्म
ठीक है, राइट।
नहीं। मैं बता रहा हूँ कि एक दौर था, हुआ क्या हुआ ये कि एक दौर में था कि पूरा ड्रामा होता था, उसमें एक कैरेक्टर होता था कॉमेडी, बाकी सब ड्रामा लेके चलते थे।
हम्म
फिर जब देखा ना कॉमेडियन को लाफ्टर्स आ रहे हैं, तो फिर सबने कॉमेडी शुरू कर दी, यानी घर का मालिक भी,
हम्म हम्म हम्म
हाँ जी,
नौकर भी, आने वाली भाभी भी, नानी भी, चाचा, सब ने कॉमेडी शुरू कर दी।
हम्म
तो वो ये, ये आप जिनकी बात कर रहे हैं ना, इन्होंने ये उस रेस में पड़ गए कि हम भी कॉमेडी करेंगे, और फिर वो किसी हद तक मर्द पर किसी हद तक जाते हैं, ये भी किसी हद तक जा, चली जाती है।
हम्म
ये इस तरह से हुआ है।
हम्म हम्म ये उससे भी बाज़ औक़ात ओवरबोर्ड चली
अच्छा अभी तो
I थिंक
और यस
जाती है।
ये जो सेफ्टी का इशू है, आई थिंक कि ये जो थिएटर के ग्रुप्स और ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको इसकी जिम्मेदारी लेनी चाहिए।
<laughs>
जिस तरह किसी भी वर्क स्पेस में आप लोगों को उनकी सेफ्टी जो है वो आप अश्योर करते हैं कि जी you will be safe here, तो थिएटर ग्रुप को बिल्कुल उससे मुख्तलिफ नहीं होना चाहिए।
या ना लेट्स, पता है इसको डिस्क्रिमिनेट दो में हम कर लें तो बहुत अच्छा है, stage plays and theatres, and हम इस प्रोग्राम में भी कंटिन्यूसली उसे मिंगल कर रहे हैं आपस में, because
hmm. हाँ, फिर भी एग्जैक्टली
हाँ
बिकॉज वो इतना ज़्यादा वो होता है कि
या नहीं, मगर देखने को ये मिलता है कि थिएटर ग्रुप्स भी जो हैं उसमें भी नेसेसरीली ये सेफ्टी इशू जो है, this is not an obvious, it's not a given, क्योंकि बहुत सारे इसमें ऐसे लोग मुलव्विस हैं, आपको पता चलता है कि जी एक ड्रग कल्चर भी चल रहा है नीचे, और क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसी सोसाइटी के तबकों से आ रहे हैं जो बहुत ज़्यादा, क्या कहना चाहिए, प्रिविलेज्ड कह लें आप उनको, या जिनको जो सिर्फ ये शौकिया कर रहे हैं, it's like a hobby, it's like a club, it's like वो माहौल उससे हट के we need to be professional कि अगर हम Theater कर रहे हैं तो we are a professional group जहाँ पर काम होता है, जो क्लब नहीं है।
hmm या हम्म
एंड I think इस मामले में हमारा जो ग्रुप है, हमारी बहुत अच्छी रेप्यूटेशन है इस उसमें।
बिल्कुल।
हम्म हम्म
हमारे पास ख़वातीन लड़कियाँ बग़ैर सोचे जो हैं आ जाती हैं and they find it's a very safe space.
that's good, that's great.
तो और एंड आई थिंक ट्रेनिंग जो है आप सिर्फ औरतों की नहीं करते हैं, आप मर्दों की भी करते हैं कि
जी जी।
हम्म
जी औरतों के साथ जब काम करना है तो what level of respect and what kind of space you need to give them and you know आप uh, किस तरह एक दूसरे की इज्जत की जाती है। आई थिंक ये सारा कुछ जो है ये एक ऑर्गेनाइजेशन का माहौल जो है, ये ऑर्गेनाइजेशन पर बनता है कि एक माहौल क्रिएट करें।
बिल्कुल। एब्सोल्युटली या। बिल्कुल। ब्रेक के लिए यहाँ पे रुकेंगे और ब्रेक के बाद फिर आपसे मुलाकात।
मुस्कुराए और मिलके गुनगुनाए हैं गुमशुदा जो खुशियाँ सारी वो ढूंढ लाए। आओ फिर से मुस्कुराए। Morning with Farah.